हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Ashish MotoHub में। आज हम बात करने वाले हैं महिंद्रा बोलेरो के बारे में। अपने सेगमेंट की सेवन सीटर SUV है। अगर आपका बजट थोड़ा सा टाइट है और आपको सेवन सीटर कार चाहिए, फैमिली थोड़ी सी बड़ी है और बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी चाहिए, तो आप जा सकते हैं बोलेरो की तरफ। प्राइस स्टार्ट होता है नौ लाख अट्ठानवे हज़ार एक्स शोरूम से और टॉप चला जाता है दस लाख इक्यानवे हज़ार एक्स शोरूम तक। अभी आपके सामने टॉप एंड वेरिएंट ही खड़ा है बी सिक्स ऑप्शनल। इसमें तीन ही वेरिएंट आते हैं, बी फोर, बी सिक्स और बी सिक्स ऑप्शनल। तो आज इसी बी सिक्स ऑप्शनल के बारे में कंप्लीट डिटेल में बात करेंगे, इसके एक्सटीरियर से लेकर इंटीरियर तक, इंजन, फीचर्स, देन प्राइस के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं कलर चॉइसेस की। तो अभी आप देख रहे हैं इसके व्हाइट कलर को, इसके अलावा इसमें सिल्वर और ब्राउन, ये तीन ही कलर आते हैं। बात करें अगर इंजन की, वो भी सिर्फ आपको एक ही मिलता है, 1.5 लीटर का एम हॉक डीजल इंजन, जो निकाल के देता है पचहत्तर बी एच पी की पावर और 210 एन एम का टॉर्क। माइलेज की बात करें तो आराम से आप 15 से 16 तक निकाल सकते हैं, आपके चलाने पे डिपेंड करेगा। सिर्फ मैनुअल ट्रांसमिशन में आती है, ऑटोमेटिक का कोई ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा बोलेरो के अंदर। तीन साल और एक लाख किलोमीटर की वारंटी मिलती है, आप इसको एक्सटेंड भी करवा सकते हैं। की की बात की जाए तो ऐसे कुछ आपको यहाँ पे रिमोट सेंटर लॉकिंग की मिलेगी, फ्लिप की रहती है, जिसके अंदर आपको तीन बटन मिलेंगे, लॉक, अनलॉक और बजर का बटन। और पीछे आपको मिल जाती है महिंद्रा की ब्रांडिंग, महिंद्रा का लोगो मिलेगा। और जो दूसरी वाली सेकेंडरी की है ना, उसमें आपको कोई भी बटन नहीं मिलते, वो आपको नॉर्मल सी मिलेगी। अब चलिए बात करते हैं गाड़ी के एक्सटीरियर से, फिर चलेंगे इसके इंटीरियर के अंदर। तो स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट प्रोफाइल से। तो सेंटर में आपको महिंद्रा की ब्रांडिंग, महिंद्रा का लोगो, ग्रे फिनिश में पूरी ग्रिल रहती है, जिसके अंदर आपको क्रोम ट्रीटमेंट देखने को मिल जाएंगे। ओवरऑल देखा जाए ग्रिल काफ़ी अच्छी लग रही है। हेडलैम्प्स की बात की जाए तो यहाँ पे आपको हेलोजन हेडलैम्प्स ऑफर किए जाते हैं। ऊपर आपको पार्किंग लाइट, टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट, ये सारी चीज़ें मिलेंगी। फॉग लैम्प्स आपको किसी भी वेरिएंट में देखने को नहीं मिलता है, आप इसमें बाद में लगवा सकते हैं। पूरा मेटल का बम्पर रहता है, एक सौ तिरासी मिलीमीटर का है ग्राउंड क्लियरेंस। ऊपर आपको डबल वाइपर विद वॉशर का सेटअप देखने को मिल जाएगा। अगर रूफ की बात की जाए तो प्लेन रूफ आपको मिलती है, एंटीना आपको साइड में ए पिलर पे देखने को मिलेगा। ये तो हो गई फ्रंट की बात। अब आ जाते हैं इसके साइड प्रोफाइल की तरफ। तो साइड से देख लीजिए, ऐसे कुछ आपको यहाँ पे लुक्स नजर आने वाले हैं। भाई यहाँ पे व्हील कवर्स भी मिलते हैं, जब आप डिलीवरी लेंगे तो वो लगा के मिलेंगे। बाकी डायमेंशंस की बात की जाए तो उनतालीस सौ पंचानवे एम एम लेंथ है, सत्रह सौ पैंतालीस एम एम इसकी विड्थ है और अट्ठारह सौ अस्सी एम एम आपको हाइट देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आपको पंद्रह इंच के स्टील व्हील दिए जा रहे हैं, व्हील कवर्स के साथ आते हैं ये। और सस्पेंसर का ट्रेवल आपको इतना कुछ मिलेगा। सी एट के टायर्स हैं। अगर टायर सेक्शन की बात करें तो दो सौ पंद्रह पचहत्तर आर पंद्रह का आपको यहाँ पे सेक्शन देखने को मिल जाएगा। ऊपर आपको यहाँ पे क्लैडिंग वगैरह दी जा रही है, बॉडी कलर। आगे से पीछे तक आपको पूरे में ग्रे फिनिश में क्लैडिंग रहती है, टर्न इंडिकेटर फेंडर पे है, स्टिकर वगैरह ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी इसके टॉप एंड वेरिएंट के अंदर। आउटसाइड मिरर्स की बात की जाए, जो भाई मैनुअली फोल्डेबल और मैनुअली एडजस्टेबल रहते हैं, अपने हाथों से इनको एडजस्ट करना पड़ेगा, फोल्ड करना पड़ेगा, तो यहाँ पे कोई बटन लीवर आपको नहीं मिलता है।
एंड अब चलते हैं पीछे की तरफ। तो यहाँ पे जो डोर हैंडल्स हैं आपको मिलते हैं मैट फिनिश में और ये रहा इसका भाई फ्रंट डैशबोर्ड जो कि डुअल टोन कलर में है, देखने में काफ़ी बढ़िया लग रहा है। इसको भी आगे प्रॉपर कवर करेंगे। रियर में ड्रम और फ्रंट बेस में आपको मिलती है डिस्क ब्रेक और यहाँ पे आपको मिलती है बोलेरो B6 की बैजिंग। यहाँ से डलवाएंगे आप डीजल, मिल जाती है आपको 60 लीटर की टैंक कैपेसिटी। अब आते हैं इसके रियर प्रोफाइल की तरफ। तो रियर से देख लीजिए ऐसे कुछ आपको लुक्स मिलेंगे। यहाँ पे आपको वाइपर भी मिलता है इसके टॉप एंड वेरिएंट के अंदर। एंड ये जो स्पेयर व्हील है इसके ऊपर भी कवर आता है, अभी लगा नहीं है। बाकी इसका बूट स्पेस मैं आपको नहीं दिखा पाऊंगा यहाँ खोल करके, बिकॉज ये काफ़ी कंजेस्टेड यहाँ पे खड़ी हुई है। हेलोजन में आपको टेल लैम्प्स मिलते हैं जो कि टर्न इंडिकेटर और रिवर्स लाइट के साथ आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। दो पार्किंग सेंसर्स हैं, ये डोर ओपनर आपको मिल जाएगा इसका टेल गेट को ओपन करने के लिए, नीचे फुट स्टेप चढ़ने उतरने के लिए। बाकी ये तो हो गई पीछे से बात। 370 लीटर का आपको बूट स्पेस मिलता है, इंटरफेस सीटिंग अरेंजमेंट देखने को मिल जाता है। अब चलते हैं इसके सेकंड रो में, वहां पे बैठ के देखेंगे कितना क्या seating comfort, leg room, headroom आपको यहाँ पे मिलने वाला है। तो सबसे पहले आप डोर ट्रिम देख लो, ऐसा कुछ आपको मिलेगा बिल्कुल सिंपल सा। और यहाँ पे आपको क्या क्या चीज़ें मिलती हैं तो ये देख लो भाई, ग्रैब हैंडल, पाउंडर के कंट्रोल्स, यहाँ पे डोर ओपनर, कोई स्पीकर की प्लेसमेंट आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगी। अब चलिए अंदर बैठते हैं और अंदर से बैठ के सारी चीज़ें कवर करते हैं। तो आगे वाली सीट मैंने अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर रखी है और पहले आप नी रूम, लेग रूम और यहाँ पे थाई सपोर्ट भी आपको काफ़ी ठीक ठाक देखने को मिल जाता है। बाकी काफ़ी ऊंचा बैठते हैं बोलेरो के अंदर और फैब्रिक की सीट्स हैं, आप इसमें बाद में सीट कवर लगवा सकते हैं। सेंटर में आपको आर्मरेस्ट भी मिलेगा जिसके अंदर आपको कोई कप होल्डर नहीं मिलता है। इसकी पोजीशन थोड़ी सी बेटर की जा सकती है। एंड यहाँ पे ग्रैब हैंडल, पीछे आपको दो दो हेडरेस्ट, ये इसका थर्ड रो आप देख लीजिए, अभी सीट इसकी पीछे की फोल्ड हो रखी है। और ये रहा इसका फ्रंट डैशबोर्ड जो कि डुअल टोन कलर में है। यहाँ पे आपको ऑडियो सिस्टम भी दिया जाता है। बेस वेरिएंट में जाएंगे तो वहाँ पे आपको ऑडियो सिस्टम नहीं मिलता है। अब चलेंगे इसके फ्रंट ड्राइवर सीट के ऊपर, वहाँ पे बैठ के सारी चीज़ें कवर करने वाले हैं हम। तो इस डोर को करते हैं बंद और इन डोर्स को भाई काफ़ी फोर्स लगा के बंद करना पड़ता है, ऐसे बंद नहीं होते ये। और ये रहा इसके डोर हैंडल्स और ये रहा भाई इसका डोर ट्रिम, सेम आपको रियर की तरह मिलेगा। यहाँ पे एक दो चीज़ें ऐड हो जाती हैं। कोई भी पावर विंडो के कंट्रोल्स आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेंगे, वो आपको सेंटर कंसोल में दिए जाते हैं। यहाँ पे इसका ग्रैब हैंडल, बगल में डोर ओपनर, नीचे देखेंगे यहाँ पे आपको छोटा मोटा स्पेस देखने को मिल जाएगा। ये है इसका फ्रंट डैशबोर्ड। साइड डैशबोर्ड में देखेंगे तो यहाँ पे हेडलाइट लेवलर, आइडल स्टॉप, नीचे आपको मैनुअल एबीसी पेडल्स और ये रही इसकी फैब्रिक की सीट्स। आगे वाले जो हेडरेस्ट हैं उनको भी आप एडजस्ट कर पाओगे। अब सीट को करते हैं पीछे और बैठते हैं इसकी फ्रंट ड्राइवर सीट के ऊपर, वहाँ पे बैठ के सारी चीज़ें आपको दिखाते हैं। तो अब बैठते हैं अंदर और ये रहा इसका फ्रंट डैशबोर्ड, देखने में काफ़ी मस्कुलर सा लग रहा है। सामने स्टीयरिंग पे आपको कोई भी कंट्रोल्स देखने को नहीं मिलेंगे। ये रही इसकी फ्लिप की जिसको हम लगाएंगे यहाँ पे और ऑन करते हैं इसका इग्निशन। तो इसका क्लस्टर पहले आप देखो, पहले से थोड़ा सा डिफरेंट हो चुका है, चेंज यहाँ पे किया गया है। फुली डिजिटल है, सेंटर में आपको स्पीडोमीटर देखने को मिल जाता है और इस बटन के थ्रू आप इसको कंट्रोल कर पाएंगे, ट्रिप पे ट्रिप भी सारी चीज़ें देख पाएंगे। यहाँ पे आपको टीपीएमएस भी मिल जाता है, सारे चेक लाइट्स हैं, आरपी मीटर वगैरह भी देखने को मिलेगा। बाकी सेंटर में देखेंगे तो हैज़र्ड का स्विच देखने को मिल जाता है, चारों इंडिकेटर आपके ऑन हो जाएंगे।
तो अब बात करते हैं इसकी स्टीयरिंग की। तो ऐसे कुछ आपको सर्कुलर फॉर्म में देखने को मिल जाएगा। सेंटर में महिंद्रा की ब्रांडिंग देखने को मिलती है एंड इसी के पीछे आपको वाइपर के कंट्रोल्स एंड साइड में देखेंगे तो आपको हेडलैम्प के सारे कंट्रोल दिए जा रहे हैं। एंड नीचे आपको कोई भी लीवर नहीं दिया गया है इसको एडजस्ट करने के लिए, एक जगह फिक्स रहेगा ये। स्टीयरिंग के बाद अब बात करते हैं गाड़ी के सेंटर कंसोल की। तो यहाँ ऊपर देखेंगे तो एसी के वेंट्स आपको दिए जा रहे हैं एंड उसी के नीचे आपको ऑडियो प्लेयर देखने को मिल जाता है। इसके अंदर आप ब्लूटूथ, यूएसबी ये सारी चीज़ें चला सकते हैं। सारे बटन आपको मिल जाएंगे इसको कंट्रोल करने के लिए। यहाँ पे आपको एसी के सारे कंट्रोल्स जो कि मैनुअली यहाँ पे सारी चीज़ें करनी पड़ेंगी आपको। यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं एसी को। एंड यहाँ पे देखोगे तो 12 वोल्ट का चार्जिंग आउटलेट, ये इसका 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन। बगल में देखेंगे तो मैनुअल हैंड ब्रेक। यहाँ पे आपको चारों पाउंडों के कंट्रोल्स, यहाँ पे दो कप होल्डर्स आपको बगल में देखने को मिल जाते हैं। विजिबिलिटी वो तो काफ़ी अच्छी सी आपको मिलती है बोलेरो के अंदर। एंड ऊपर सनवाइजर में यहाँ पे कोई भी मिरर नहीं मिलेगा। एंड ये मैनुअल डे नाइट IRVM, इधर देखेंगे तो यहाँ पे भी आपको मिरर नहीं दिया जा रहा है। यहाँ पे माइक की प्लेसमेंट एंड यहाँ पे रूफ लाइट जो कि हेलोजन में रहने वाली है। ये तो हो गई पूरे इंटीरियर की बात। अब चलिए गाड़ी को ऑफ करते हैं, बात करते हैं इसके सेफ्टी फीचर्स और प्राइसिंग की। तो इसके अंदर आपको ABS with EBD, central locking, seat belt warning, engine immobiliser, crash sensor और यहाँ पे आपको मिलते हैं दो एयरबैग्स। अब बात करते हैं मेन चीज़ इसकी प्राइसिंग की। तो अभी आप देख रहे हैं बी सिक्स ऑप्शनल वेरिएंट को दस लाख इक्यानवे हज़ार एक्स शोरूम और लगभग लगभग बारह लाख सत्तर हज़ार रुपये की आपको ऑन रोड Lucknow पड़ने वाली है। तो अगर आपका बजट है 12 से 13 लाख के बीच में, आपको चाहिए एक 7 सीटर कार काफ़ी मजबूत बिल्ड क्वालिटी वाली, तो आप जा सकते हैं इस महिंद्रा बोलेरो की तरफ। तो ये थी बोलेरो, कैसे लगी आपको नीचे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। अगर आपको video पसंद आया तो video को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं एक नए video के साथ, तब तक ले जय हिंद, वंदे मातरम।